राइट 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 अर्ट अर्फ बल्कूम बैक ट्रेंट्स आज आपके सामने में न्यू विडियो लेके आये हूं और ये वीडियो और आज हम करेंगे ग्लाइकोप्लाइस और ग्लाइक्लाइस इसको हम एम पी साइकल भी कहते हैं और यह पी पाथवेड दोस्तों यह पी क्यों कहते हैं इसके जो तीन साइंटिस्ट है इंबेडल मायर हूफ एड परनास इन तीनों ने स्पेव पर काम किया था और दोस्तों यह जो साइकल है जो साइटो सोल में चलता है जो सक्थ Cytoplasma of Cell And It is an Aerobic Process That is It occurs without the presence of the Oxygen Or if the Oxygen Concentration In Cytosol Inges it is Inhibited This is called posture effect Inhibition of Glycolysis By Oxygen is called posture effect सब्सक्राइब करेंगे इसके दू टाइप से मतलब दो इसके स्टेजिस है फर्स इस दा प्रेपरेटरी फेज चेकरे इस दा प्रेप परेफ और प्रेपली फेज होता है इसमें यो ग्लूकोज होता है अलफा ग्लूकोज इंटीश कनवेटर इंटू फास्ट्रोग्लिस्रेके असिड़ और दोस्तों मारा दूसरा फेज है इसमें 3-phosphoglyceric acid will converted into two molecule of pyruvate plus ATP so here energy is generated that is it is called payout that is the energy is produced hence its name is payout i hope it is clear to you next दोस्तो जिससे related information है it occur into nine steps glycolysis के nine step होते है और दोस्तो इसमें जो involved water that is alpha glucose alpha glucose is readily absorbable inside and outside the cell membrane first target here is to locate it first reaction होता है अजर हम इसको देखे glycolysis में जो first process जलता है that is the phosphorylation phosphorylation में क्या होता है ATP is used converted into ADP and glucose 6-phosphate is produced and glucose 6-phosphate is not permeable through the plasma membrane so it is locked so it is act as a locking device I hope it is clear to you next दोस्तों आपने हैं इसके overall जो process कैसे होता है इसको करेंगे मुझे में आपको इसका introductory part clear हो चुक है तो first यहां पर क्या होगा glucose that is alpha glucose come from the outside and here it is phosphorylated first step is the phosphorylation first step it is done by ATP converted to ADP and here we have glucose 6-phosphate is produced 6-phosphate is produced and here the enzyme that help in it is the hexokinase hexokinase दोस्तों जो जो जाएं होता है वो इसमें help करता है all glucose 6-phosphate is the 6-carbon sugar and next discuss step पाता है that is the isomerization marism or isomerization here glucose 6-phosphate is converted into fructose 6-phosphate this is the second step that is isomeration and it is done by the phosphoglucoisomerase अंजाइम इसका है फास्फो ब्लू को आईसोमरेज मुझे मेरा को दोस्तों यह समझा चुक्क है यह थे इसके जो फर्स्ट दो स्टेप हैं आगे इसका दोस्तों मारे पास ठर्ड स्टेप आता है that is अगें इस फास्पोर आईलेटर यहां पे एक और यहां पे यूज़ोगा अगे इन्ट एड़ीपी एंड हेर वी है फ्रक्टोस वान सेक्स डाइफ फॉस्ट आइफ पास्वेट यह हमारा तीसरा स्टेप है इसको हम फास्पोर आईलेशन कहते हैं अगे फास्पोर आईलेशन क्योंकि यहां पे फॉस्पे एड हो रहा है यह यहां पे दूस्तों, नेक्स्टेप हमारा एक है क्लीवेज इस ताइम यहां पे होगी फॉस्टाप में फॉस्टेप में क्लीवेज और इस शिक्स करवल कंपौंड नो इन-, इन-स- इन श्क्पोर आईब स्टेप बिलेशन कोईरेशन क्लीवेज इन अटिस्टेज में तू म पास्फो गलिसरेक तो यहां पर दोस्तो जो स्टैप आता है साथ में इकलीवियम मुटेन हो जाता है इस लाइसीस में यहां जो लाइसीस हो रही है इसको डी एच एपी कहते हैं यह भी कारवन कंपोंड है यहां करता है और यह इसका फारवड रेड देखे तो ज्यादा यह बनता है छेए तो हम यहां पर माल लेते हैं दोस्तों हुमारे पास फार्सपोड मेत्यायड एक दू कहुं है डो्रम मॉलिक्म क्य बनते यह जहां से हैब कि आगे साइकल जलेगा बूर्ट 2 आइम चले रेगा जितने मॉलिक्यूल दो समझा चुका है चलिए दोस्तों हम आगे इसके फॉर्दर स्टेप को करते हैं हमने अभी तक किया है जो फ्रेक्टोज वन से डाइफॉसपेट है वो डिएचे पी और थ्री फास्तों में कनवर्ट होता है आगे दुस्तों जो हमारा ग्लिसर एल डी हाइड थ्री फॉसपेट इसके दो मॉलिक्यूल बने हैं और यह तीन कारवर वाला कंपोंड है आगे सारा स्टेप इसके हम फोलो करेंगे पर आगे दूस्तों क्या होता है यहां पर वन थ्री डाइफ फास्तों ग्लिसरेट यहां पर इसमें स्थ dong CT4 और फार्सफॉरिक एसरेट यूज होता है और अन नद 2 यह भी जोटा है इस अन नड़ी जोटगे और फास्तों ग्लिदाफ यहां यहां पर यूटिलाइज हो जाता है और यहां पर जुड़ी जाता है एक और फास्वेट यहां दोस्तों हमारे पास बनता है 1-3-diphosphoglycerate तो दोस्तों यहां जो हमारा बनता है यह भी थी कारवन का है और इसके दो molecule बंते हैं जहां पे जो हमारा enzyme हम utilize करते हैं that is the glycer aldehyde phosphate dehydrogenase ग्लिसर aldehyde 3 phosphate dehydrogenase जहां बें दोस्तों क्या ओर है एक तू फास्फोरेलेशन हो रही है यहां पर दोस्तों इसमें से फास्फेर से हाइडोजन बाहर निकल रही है एक मीड इस दी हाइडोजेयोगनेशन स्थाइक्शन यहां पर काफी अनर्जी निकल दिया इस एक्सथर्मिक नेचर और इस इस वरे इंपोर्टेंट compound and energy is the promoter hydrogen acceptor आगे जे TCA cycle में जाके ATP ज्यादा produce करते हैं दोस्तों इसके बाद जो हमारा step को अगर हम बात करें तो यह step हमारा क्या बन जाता है फास्फोराइलेशन प्लस डी हाइड्रोजीनेशन यह हमारा step नेक्स्ट कर रहे हैं फाइव नंबर step इसमें फास्फोराइलेशन भी हो रही है और हमारे डी हाइड्रोजीनेशन भी खो रही है आगे दोस्तों इसके बाद क्या होता है अब यहां से फास्टरक्र मुव होगा यहनी एडीपी जो होगा इट विल कनवर्टर इन्टोलेशन एड्रीव फास्टों गलिसरेट् कि दो मलीकल बनेंगे और यहां जो और निकलेंगे वह दोластों दो एक बाहर लिकले क्योंकि साईकल नो टाइम होगा और हम क्या कहते हैं दोस्तों डी फास्फोर औराईलेशन भी ब्लैक बोर्ड में जगा थोड़ी कम है आई होप आप इससे डियस्ट करोगे आगे दोस्तों हमने अब क्या बना लिया थ्री फास्फो विलिस्ट्रेट के दो मॉलिक्यों अब आगे क्या होगा दोस्तों जाहा परेर बैए कैंट शंद्री एक्टि अधियर दोस्तों होगा यहां पर वनेगा टूफ और फास्फो विलिस्ट्रेट और यहां पर जो हमारा अंजायम एक्षिन कर रहा है यहां थर्ड नंबर कार्वन पे लगा था वो इसको हटा के दो नंबर कार्वन पे रियर्रेंज कर देगा तो दोस्तों यह हमारा स्टैप नंबर था स्टैप्ड आगे दोस्तों इसके बाद क्या होगा डैट विल भी डी हाइडरेशन होगे यहां से एस्टू विल विल रिमूवड और यहां पर हमारा बन जाएगा फास्पोफिनोल फासफिनोल पाइरूवेट पाइरूवेट और यहां जो अंजय मैं इनूलेज जो इनुलेस हमारा अंजाइम है it is helping here and this is step no.8 that is the dehydration पानी निकल रहा है बहार नेगटिव रहे हैं तो यहां हमारा दोस्तों क्या बन गया step no.8 में फास्पूफिनोल पाइरूवेट आगे दोस्तों जो हमारा last step है इसमें दो मोलेक्ल जो बने है फास्पूफिनोल पाइरूवेट के दो मलेक्यूल इट विल करवाट इन्टू दा पाइरूवेट पाइरूवेट में दोस्तों कैसे बनेंगा इच्छाए चाहिए इसाथ यहां से अबारा एटिप निकलना चाहिए फास्पूट यहां ADP यहां भी दो एटिपी बनेगे तो दोस्तों यह लास्ट टैप है इसका नाम है डी फास्फो राइलेशन स्टेप नमबर नाइन हमारा जो डिजायर प्रड़क्ट था डैट इस आ पाइरूवेट इस फोंड है तो दोस्तों यह सारा था इससे लेटर मुझे मीध को समझ कुझा और मेरा वेडिवेश करवाने का आगे दोस्तों यहां बात करते हैं सिउसकी जूंप निकलती है कितने बनते हैं गहां यहां सब्सक्राइब करें है जब हमारा ग्लुकोज से ग्लुकोज इस्ट वास्पीट वन पोस्वा भी यूज्व किया ठीक है दोस्तों अब दोस्तों हमारे पास ATP कब बना जब हमारा 1-3 डाइल फास्पोग्लिसरेट 3 फास्पोग्लिसरेट में कनवर्ट हुआ तो हमारे वहां 2 ATP बने दो यह बाहर निकले है इसका नेगटिव लिख देंगे यह हमने बनाए और दोस्तों जब हमारा फास्पोग्लिसरेट फिलोर पाइरुवेट में बना तो फिर भी हमारे दो ATP बने जादि दोस्तों यहां हम अगर देखे तो हमारे क्या बना दोस्तों दो तो अगर कंपेटिटिव में आपसे को पूशी रिलाइक्टो लाइसिस में कितने भी बनते हैं तो आपका असर होगा दो पर दोस्तों यहां और कंफेजिंग बात है यहां पर एन एडी एच्टू के दो मॉलिक्यूल भी बनते हैं और हम अच्छी त कि एटी सी चेन में जब इंटर्डिउस होंगे तो गलाइकोलाइसिस की जो एंड में और को तो होगी डैट विल भी सिक्स फ्लाट्स टू डैट इस दा एट एट एटी पी तो दोस्तों यह था गलाइकोलाइसिस के बारे में हमने इसकी आपको इंट्रोडक्शन भी कराई इसकी और पूड भी करवाई इसके स्टैप भी करवाए दोस्तों मुझे अमीद आपको यह मेरा विडियो पसंद आएगा आगे दोस्तों इसका हम यूजिस पढ़ते हैं इ यह इमीडेटली नर्जी प्रवाइड करता है और यह न्यूबॉर्ण बेवी जो हते है उन में कफी नर्जी पैदा करता है एमर्गेंसी केडिशन में डिलिबरी में मेटाबोलीजम आपका स्टार्ट नहीं होता अच्छे से तो हमारा यह ग्लाइकोलाइसीस काम करता है क्यों कि वहाँ एनरोभी कंडिशन होते है लग साब के काम नहीं करते है माइटो कुनरी यह तनी फंक्शनलिटी शो नहीं करते है तो दोस्ता इस वाल आल अवाट दा ग्लाइकोलाइसीस तो लाइक दिस वीडियो सब्स्क्राइब मैं चैनल और शेर दिस वीडियो नियू कीप कं